देर सही सही पाकिस्तानी समझ गए है कि चंद्रयान भारत से ही क्यों उड़ रहा है पाकिस्तान से क्यों नहीं अभी तक तो जो आपने देखा वो सिर्फ ट्रेलर है पाकिस्तानियों के असल होश फाक्ता होंगे जब भारत का चंद्रयान ग्राविटी को भेड़ता हुआ अंतरिक्ष की ओर बढ़ जाएगा अचा जी ये भारत का खलाई मिशन चंद्रयान थ्री चांद के सफर पर रवाना हो गया जिसके बारे में तवक्को की जा रही है कि वो चालिस दिन बाद 23 अगस्त को चांद पर लैंड करेगा इसे जनूबी रियासत आंधरा परदेश में खलाई अड़े से मकामी वक के मता अचा चांद पर रोवर उतारना है जो मैं आपको बता चुकी हूँ आप इंडिया का नाम किसी गाउं में ले लें वो कहते हैं तुदा साड़े दुष्मन है मारने तक जाएंगे आप उनको सुझाओ के यार ही देखो वो क्या दना हमने दुष्मन के बच्चों को पढ़ा सालों से बधाली देख चुके पाकिस्तानी समझ चुके हैं कि नफरत और आतंक से अब कुछ नहीं होगा इंडिया से मुकाबला दूर की कोडी है तो बार-बार अपनी सरकार अपने सिस्टम और अपने समाच को कोस रहे हैं पाकिस्तान सिर्फ बना रहा है तो बेवकू बन बना जानते हैं लोगों को या दुनिया को नमस्कार दोस्तों मेरा नावन धीमार आप देख रहे हैं ने संब्रो भारत पाकिस्तान के लोग भी कहने लगें कि भारत कहां पहुंच चुका है और हम अपने देश के अंदर आटा नहीं पूरा कर पा रहे हैं और भारत आसमान कितने दुखी हैं बता दें जरा पहली बात तो यह कि मैं इंडिया को कॉंग्रेट्स करना चाहूंगी इस बात के उपर एंड दिल से खुशी हो रही है कि उन्होंने चंदरियान 3 को लांच किया है और हम होब भी करें कि वह स्मूद लैंडिंग करें मून पर एंडिया अप इसने आपको आगे लेके जा रहा है और अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तानी अवाम यही बात करती है कि इंडिया ने क्या कर लेना लांच करके पहले फेल हुआ है अब भी फेल होगा तो मेरे खाल में को पॉस्टिफ जेस्टिर देना चाहिए आपको दोनों ने करने की चार बरसों के दोरां दूसरी कोशिश है और वो जो भी उससे पहले हुआ मैं आपके मुसको उसके मुतालिक में आपको बता चूकी हूं मैं सोरी टूसे अब हम तो इंटरनेट का पैकेज भी लगाते है ना तो मैं अभी नाम ने ले सकता कि क्या कर देखने की लगा को पढ़ाना है वो पहले आपता पढ़ दो दुस्मन के बचे पढ़के चंद्रियां चड़ा रहे हम यहां पर जो पढ़ता वो खुद जाहत बन जाते हैं पाकस्तान सिर्फ बना रहा है तो बेवकूप बना रहा है पुरी दुनिया को राज से नहीं है छेहतर साल से बना को बना है इसकी फिर को है बहुत सारे पाकस्तानियों जब हमने इस पर बात करने की कोशिश की तो उन्हें पता ही कि चंदरियान 3 है क्या इसके पीछे क्या वज़ा आपको नज़र आती है मतलब इतना बड़ा मिशन होने जा रहा है 650 करोड का खर्चा किया गया है चार सालों की इंडिया की साइंटिस्स की इस्टो की मेहनत है लेकिन पाकिस्तानियों को पता ही नहीं है चंदरियान 3 क्या है इसकी बेसिक जो वज़े नज़र आती है हम लोगों को जो यूज़ को नज़र दर लेक ओफ नॉलिज और लेक ओफ एजुकेशन हमारा एजुकेशन क्वालिटी अच्छा नहीं है अगर एजुकेशन क्वालिटी अच्छा होता हमने इंटरेस्ट लिया होता तो हमें पता होता के चंदरियान 3 क्या है वन टू तो भूली जाओ चरो थरी का तो हमें पता होता है कि यह चीज़ एक्जिस्ट करती है बहुत कम मेंसे लोगों के जिनको यह भी पता हो कि स्पार्को क्या है और इस्टो क्या है कि नासा ये है वो ये काम करती है उसे जद्ध हमें कुछ नहीं पता हूँ सका हमारी हो works I線 नीड ही प्राइमरी में बच्चों को बता देना चाहिए उनके लिए एक अलग सेशन होना चाहिए इस चीज़ का चाइना और इंडिया की बड़ी राइवल्री आपको पता है तो चाइना इस वक्त बड़े गौर से देख रहा है इसकी वज़ाई है कि उसे पता है कि वो भी स्पेस इ एजुकेशन के बारे में एल्म नहीं होगा तो ये पिर हमारे सियासतदानों के लिए डूब मरने का मकाम है वो डूबें के भी नहीं क्यों कि पानी चोड़ा है लेकिन क्या करें एक होते हैं वन्हें थोड़ी सी शर्मिंदगी फील होती है ये प्रोग्रेस कर रहा है अगर चाहिया lleva हुए को फैसे चिछाए हमें से बिसी खाल शोरौबम अछिए होनी चाहिए तो हम कैसे कर रहे हम हम में पता ही नहीं हम पैसे नहीं लगाते पैसे लगाएं भी कैसे हम अम गषारिएं का से लेग Ayucka जंडा कहां से बन वाएंगे ये जारीचीज़एं अवाब कहले कि हमारी गौर्मेंट है उसने इतना कि एक किसम का मेंटल कर दिया है टेकनोलोजी और साइंस में इंडिया जितना आगे जा रहा है उस पे हम कैसे कह सकते हैं कि यह जो है उसमें कोई यह बास सही नहीं है बिल्कुल सही है अब सिच्वेशन यह है कि वो लोग इतने ज़्यादा खुश से मतब देख कुड़न इवन स्पीक उनके वर्ड्स खतम हो गए थे प्राइमरिस्टर मोदी भी पारिस में थे तब उन्होंने भी ट्वीच किया और उन्होंने गोरेट किया फाइनली जो है चंद्रयान सुक्सेस्फुली जो है वो लॉच हो चुका है चालिस दिन के बाद उसने अपफुली डेफिनिटली उन लोग ने जितनी चार साल की स्ट्रगल किया है मेनत किया न तो डेफिनिटली इडिस गूंग तो बीज़ एफिस्ट फो इंडिया और ओविस्ली ऑलरडी जो है इस वान फ़ बिगज़ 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 स्पेस और उर्गिन वेर्ड़ी लेकिन टक्कर देने वाला नासा को ब और एक को आप कामियाभी समझ से कि अगर आपके परचम बनावा है तो अगर आपकी काम याभी उस वक्त है कि जब आप चान पर अपना पर्चम लहरा दें और वो इंडिया ने कर दिका रहा बाद करें जो 2019 में इस्ट्रों ने लांच किया था सिर्फ लैंडिंग से आदा घंटा पहले मतलब जो भी मसायल पेश आए लैंड नहीं कर सका था और सिर्फ जो है उनका टेकनिकल इशू उनका रापता मुनकता हो गया था जिसकी वज़ा से उन लोगों ने कहा था कि सेफ नहीं है वरना व पर स्टे करेंगे उस पर स्टडी करेंगे और फिर जो है सिच्वेशन ही होगी चंद्रयान वन वस सक्सेस्फल एंड चंद्रयान तू जो का सीक्वल था उसमें कुछ टेकनिकल इशू की वज़े से वो लोग वापस आगए थे अब सिच्वेशन यह है कि इस दफा उनका प बड़ी बात है एक चाइना रश्या और अमेरिका के बाद अब इंडिया जो है मतलब आप खुद देख लेना कि मतलब कितने बड़े-बड़े कंट्री के साथ इंडिया का नाम अब लिया जाने लिग लगा हम लोग बात करते हैं मतलब आप मैं या हम बैसे कोई भी जब ब साल बाद फेसे लांच किया गया है उसके बाद जो पाकिस्तान के पढ़े लिखे लोग हैं उनको चीज़े समझ में आ गई है कि हम भारत से किसी तरीके से कंपेर नहीं कर सकते हैं हमारी एजंसी का किसी को नाम नहीं है और भारत ये सारी चीज़े करने जा रहा है एक भाई कि लोगों को बेकोब बनाता है बाकियों कुछ नहीं कर सकता है आपका क्या कहना है में कमेंट सेक्शन में जुरू बताइएगा मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ नमस्कार धन्यवाद